रहे हैं अभी iQOO 13 के बारे में, जिसकी कीमत करीब आपको पचपन हज़ार रुपये देखने को मिलेगी। और इसके हम फीचर्स के बारे में बात करेंगे, इसमें क्या-क्या आपको फीचर्स देखने को मिलेंगे। इसमें आपको dual SIM three G four G five G देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको स्नैपड्रैगन एट इलाइट चिपसेट चिपसेट देखने को मिल जाएगा, जो कि ऑक्टा कोर प्रोसेसर पे काम करेगा। और बारह जी बी का रैम होगा, दो सौ छप्पन जी बी का इंटरनल मेमोरी होगा। इसमें हर वेरिएंट के साथ आठ जी बी का आपको वर्चुअल रैम देखने को मिलेगा। सिक्स पॉइंट सेवन इंच का डिस्प्ले होगा, जो कि वन फोर्टी फोर हर्ट्ज पे रिफ्रेश पे काम करेगा और आपको पंच होल डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। आपको इसमें कैमरा ओ आइस देखने को मिलेगा, जो कि ट्रिपल रियर कैमरा होगा, जो कि होंगे पचास पचास मेगापिक्सल के तीन कैमरे। और फ्रंट को आपको मिलेगा बत्तीस मेगापिक्सल का। डिटेल से बात कर लेते हैं। ये है मॉडल नंबर थर्टीन और इसमें आपको डुअल सिम मिलेगी, जो कि होगी जी एस एम। सिम का साइज़ नैनो होगा और इसकी लॉन्चिंग डेट है दिसंबर। अभी तक ये लॉन्च नहीं हुआ है, हम इसकी एक्सपेक्टेड प्राइस बता रहे हैं और जिस दिन लॉन्च होगा उसी दिन आपको वीडियो मिल जाएगा। हम इसकी अभी केवल फीचर्स की बात करेंगे, क्या-क्या इसमें आपको फीचर्स देखने को मिलेगा। इसमें आपको बेजल देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको नब्बे परसेंट से ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। गोरिल्ला ग्लास कॉर्निंग इसमें आपको विक्टस टू का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगा। फीचर्स इसमें एच डी आर प्लस देखने को मिल जाएगा और आपको इसमें पंच होल डिस्प्ले देखने को मिलेगा। रैम होगी बारह जी बी का, आठ जी बी का वर्चुअल रैम देखने को मिलेगा। स्टोरेज टाइप इसमें बहुत फास्ट होने वाला है, क्योंकि U F S four point zero दिया गया है और इसमें स्टोरेज है दो सौ छप्पन जी बी का। इसमें अलग से कार्ड सार्ट नहीं दिया गया है कि जिससे आप अलग से मेमोरी कार्ड लगा सकें। इस, इसमें बहुत सारे आपको फाइव जी बैंड देखने को मिल जाएंगे, जिससे आपको एक अच्छी कनेक्टिविटी देखने को मिलेगी। इसमें आपको ब्लूटूथ का फाइव पॉइंट फोर वर्जन मिल जाएगा और इसमें आपको मिलेगा यू एस बी का थ्री पॉइंट वन। इसमें आपको थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक देखने को नहीं मिलेगा, आप हेडफोन नहीं लगा पाएंगे, आपको ब्लूटूथ यूज करना पड़ेगा। एन एफ सी में एन एफ सी देखने को मिल जाएगा और वाटर रेजिस्टेंस होगा। I P sixty eight की इसमें आपको रेटिंग देखने को मिलेगी। एक्स्ट्रा फीचर्स में बात करें तो इसमें एक्स्ट्रा फीचर भी देखने को मिल जाएगा। Vivo वी टू को I S P का आपको सिप देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको मिलेगा जो पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा होगा, वाइड एंगल होगा, टेलीस्कोपिक होगा, अल्ट्रा वाइड होगा और इसमें आपको सोनी का कैमरा देखने को मिलेगा। इसमें आप एट के तक का वीडियो रिकॉर्ड कर सकेंगे। इसमें आपको custom U I Funtouch O S fifteen देखने को मिलेगा और इसमें आपको ब्राउज़र देखने को मिलेगा। इसमें आपको सभी तरह के ऑडियो एवं वीडियो सपोर्ट मिल जाएगा। बैटरी की बात, बैटरी मिलेगा आपको इकसठ सौ पचास एम एच का, जो कि सपोर्ट करेगा सौ वाट का फास्ट चार्जिंग और आप इसमें वायरलेस चार्जिंग पचास वाट का ले सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा जरूर कमेंट करके बताइएगा।